हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel explain only for you में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि घनमूल कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमको सात सौ उनतीस का घनमूल पता करना है कि सात सौ उनतीस का घनमूल कितना होगा। ठीक है, तो घनमूल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एक लाइन खींचेंगे और एक इस तरह लाइन खींचेंगे। जैसे हम एल सी एम निकालते हैं उसी तरह हम एल सी एम निकालेंगे। तो सात सौ उनतीस का हमको क्या निकालना है, तो एल सी एम निकालना है। तो सात सौ उनतीस किस संख्या से कटेगा, तो ये तीन से कटेगा। ये तीन दूना का छः हो जाएगा, तीन चौका का बारह हो जाएगा और तितरी के नौ हो जाएगा। तो ये कितना हुआ, तो दो सौ तिरालीस हुआ। अब देखिए दो सौ तिरालीस किस अंक से कटेगा, तो ये तीन से ही कटेगा। ये कितना हो जाएगा, तो अतिरिक्त के चौबीस हो जाएगा और तीन एकम तीन हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इक्यासी तीन से ही कटेगा। ठीक है, तो हम तीन से कटाएंगे इक्यासी को, तो ये कितना हो जाएगा, तो दो तिहाई छः हो जाएगा, मतलब तीन दूना का छः हो जाएगा और यहाँ पर सतरी का इक्कीस हो जाएगा, तो सत्ताईस आया। अब देखिए सत्ताईस तीन से ही कटेगा, तो तीन के पहाड़ा में सत्ताईस कितने बार में कटेगा, तो तीनवा सत्ताईस नौ बार में कटेगा। अब देखिए नौ तीन से ही कटेगा, तो तितरी के नौ हो जाएगा और तीन तीन से कटेगा, तो ये तीन एकम तीन हो जाएगा। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। देखिए तीन तीन कितना है, तो हम गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, हम छः तीन तीन कर दिए, मतलब तीन का गुणा छः बार है। तो घनमूल में हम क्या करेंगे, तो घनमूल में हम तीन पेयर बनाएंगे, मतलब तीन तीन का पेयर बनाएंगे, मतलब तीन पर एक जोड़ा बनाएंगे। तीन पर क्या करेंगे, तो एक जोड़ा बनाएंगे। तो ये तीन पर जब एक जोड़ा हम बनाए तो इसमें से क्या करना है, तो तीन को जोड़ा, मतलब एक दो तीन है, तो तीन में से हम क्या करेंगे, एक तीन को निकाल लेंगे। ठीक है, एक दो तीन, इसमें भी तीन तीन बार है, तो इसमें से भी क्या करेंगे, तो तीन निकाल लेंगे। तो हम तीन निकाल लिए और बीच में क्या है, तो हम गुणा दे देंगे। तो ये तीन में तीन से गुणा कीजिएगा तो तितरी के नौ हो जाएगा। तो सात सौ उनतीस का घनमूल कितना आएगा, तो नौ आएगा सात सौ उनतीस का घनमूल, तो नौ इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स हम आपको समझाने के लिए एक और प्रश्न लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये घनमूल का दूसरा नंबर प्रश्न है। तो इसमें हमको मालूम करना है कि तीन सौ तिरालीस का घनमूल क्या होगा। ठीक है, क्या मालूम करना है, तीन सौ तिरालीस का घनमूल क्या होगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें भी तीन सौ तिरालीस का एल सी एम निकालेंगे। तो तीन सौ तिरालीस हम लिख देंगे। अब इसमें देखना है तीन सौ तिरालीस किस अंक से कटेगा। तो ये दो से कटाएंगे तो दो से तो नहीं कटेगा, तीन से भी कटाएंगे तो तीन तो कट जाएगा लेकिन चार नहीं कटेगा। जब चार से कटाएंगे तो तीन नहीं कटेगा चार से, पाँच से भी कटाएंगे तो पाँच से भी नहीं कटेगा, छः से भी कटाएंगे तो नहीं कटेगा। हम सात से कटाएंगे तो ये तीन सौ तिरालीस आसानी से कट जाएगा। ठीक है, तो ये सौ चौक अट्ठाईस हो जाएगा, सौ चौक अट्ठाईस हो जाएगा और नौ सात तिरसठ हो जाएगा। ठीक है, तो जब तीन सौ तिरालीस में जब सात से भाग कीजिएगा तो ये उनचास आएगा, उनचास आएगा। तो उनचास अब किस अंक से कटेगा, तो उनचास सात से ही कटेगा। तो सात से क्या हो जाएगा, तो सात से उनचास हो जाएगा। अब सात सात से कट जाएगा तो ये सात एकम सात हो जाएगा। अब देखिए एक दो तीन है, तीन बार क्या है, सात है, तो हम सात गुणे सात गुणे सात कर देंगे। अब देखिए इस पर तीन अंक पर एक पेयर बनाएंगे, मतलब तीन अंक पर एक जोड़ा बनता है घन में, मतलब घनमूल निकालने के लिए। तो तीन अंक पर एक जोड़ा हम बनाएं तो एक दो तीन इसमें सात है, तो हम एक सात को क्या करेंगे, निकाल लेंगे। तो तीन सौ तिरालीस का घनमूल कितना हो जाएगा, तो तीन सौ तिरालीस का घनमूल सात हो जाएगा। तो इस तरह फ्रेंड्स आप आसानी तरीके से घनमूल किसी भी संख्या का पता कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।